हेलो बच्चों, Krishna classes में आप सबका स्वागत है। मैं उषा। बच्चों, मैं आपको आज टेंथ क्लास का Footprints Without Feet लेसन पढ़ाने जा रही हूँ और मैं आपको बहुत ही अच्छे से हिंदी में एक्सप्लेन करूँगी। और एक बात बता दूँ बच्चों, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग लेसन है, इसको पढ़ने में आपको बहुत ही आनंद आएगा और मैं बहुत ही हिंदी में बहुत अच्छे से आपको एक्सप्लेन करूँगी। तो पढ़ेंगे इस लेसन को और समझेंगे। जैसा कि हमें टाइटल दिखाई दे रहा है, Footprints Without Feet, ये है Footprints Without Feet. तो फुटप्रिंट्स मीन्स क्या होता है बच्चों? पैरों के निशान। प्रिंट्स मीन्स निशान या मार्क या चिन्ह, और विदाउट मीन्स बिना, और फीट मीन्स पैर। बिना पैरों के पद चिन्ह, बिना पैरों के पैरों के निशान। अब ये बात बताइए, बिना पैरों के पैरों के निशान कैसे बन जाएँगे? या पैर होंगे तभी तो पैरों के निशान, तो बिना पैरों के पैरों के निशान कैसे बनते हैं और क्या सीक्रेट है, क्यों बनते हैं, ये इस लेसन में हम पढ़ेंगे। और जैसा कि मैं आपको बता दूँ, इस, इसमें क्या होता है, इस लेसन को पढ़ने से पहले हम थोड़ी सी इसकी समरी को जान लेते हैं। समरी जानने से क्या होता है, लेसन को अंडरस्टैंड करना, समझना थोड़ा इजी हो जाता है। और तो हम आपको बताते हैं इस स्टो-, लेसन में क्या है कि एक साइंटिस्ट होता है, उस साइंटिस्ट का नाम है ग्रिफिन। ग्रिफिन नाम का साइंटिस्ट होता है, तो वो ऐसी मेडिसिन की डिस्कवरी करता है, ऐसी मेडिसिन को डिस्कवर करता है जिसको खा करके ह्यूमन बॉडी ट्रांसपेरेंट मतलब इनविजिबल हो सकती है, हो जाएगी। तो वो ऐसी दवा को की खोज करता है जिस दवा को खाकर व्यक्ति अदृश्य हो जाता है। अदृश्य तो वो क्या करता है, उस अपनी खोज का, अपनी उस डिस्कवरी का, अपनी उस दवा का क्या करता है, वो मिसयूज करता है। वह खुद ही उसको खा कर खा खाता है। जब जब वो गलत काम करता है तब तब उसको उसको खा करके वो अदृश्य होकर के कहीं चोरी करता है। अक्सर वो चोरी ही करता है और मकान मालिक के घर में आग लगा करके और अदृश्य होकर के भाग जाता है। जैसा कि बता दूं मैं स्टार्टिंग की स्टोरी थोड़ी सी कि ये मकान में रहता है ग्रिफिन नाम का साइंटिस्ट, तो उस मकान के मकान मालिक इसको एग्जैक्ट करते हैं, कम पसंद करते हैं, लाइक नहीं करते, तो उसको निकालना चाहते हैं मकान से, तो मकान से निकालते हैं। तो ये बदले की भावना से क्या करता है साइंटिस्ट, उस मकान में आग लगा करके अदृश्य होकर के भाग जाता है। और अदृश्य होकर के भाग जाता है तो जब अदृश्य बॉडी अदृश्य हो जाएगी, कपड़े अदृश्य थोड़ी ना हो जाएँगे, तो कपड़े भी इसको उतारने पड़ जाते हैं। तो कपड़े उतार करके वो ये क्या हो जाता है, बिल्कुल क्लॉथलेस पर्सन हो जाता है, क्लॉथलेस पर्सन। तो उस समय जब क्लॉथलेस होता है तो चिल जनवरी की ठंडी हवाएँ होती हैं, जनवरी का महीना होता है, ठंड पड़ रही होती है, तो इस तरह ये वांडरिंग पर्सन बन जाता है। और ये अदृश्य होकर क्या क्या हरकतें करता है, जब जब ये किसी उसमें आता है, फंसता है, गलत काम करता है, तब तब ये अदृश्य होता है। जैसा कि मैं आपको बता दूं बच्चों, आपने एक फिल्म देखी होगी मिस्टर इंडिया अनिल कपूर की, देखी है ना? तो वही अनिल कपूर की फिल्म वो क्या है कि उसमें उस वॉच, उसकी ऐसी मैजिकल वॉच होती है, उसको वो पहन करके अदृश्य हो जाता है और क्या क्या करता है कारनामे। ऐसे ही ये ग्रिफिन नाम का साइंटिस्ट इस दवा को खा करके क्या क्या कारनामे करता है। तो इस पार्ट में हम पढ़ेंगे और समझेंगे। देखो जैसा कि हम थोड़ा सा देखेंगे, ये क्वेश्चन दो हमको दिखाई दे रहे हैं, रीड एंड फाइंड आउट। ये तो पहला, पहला क्वेश्चन है हमारा, how did the invisible man first become invisible. तो how means कैसे, इनविजिबल मीन्स मीन्स वो अदृश्य आदमी, कौन अदृश्य आदमी? वही साइंटिस्ट। फर्स्ट पहली बार बीकम विजिबल, पहली बार कब विजिबल होता है, हुआ था। तो कब विजिबल होता है, हम स्टोरी को पढ़ेंगे तो अपने आप हमको समझ में आ जाएगा। इसका क्वेश्चन का आंसर हम खुद ही फाइंड आउट कर सकते हैं। सेकंड क्वेश्चन है ये हमारा, why was he wandering the street. वह गली में क्यों वांडरिंग कर रहा था, क्यों घूम रहा था? तो क्यों कि मैंने जैसा कि आपको भी बताया था थोड़ी देर पहले कि वांडरिंग क्यों हो गया था, वो मकान में आग लगाया था और कपड़े उतार दिए थे, ठीक है। तो वैसे स्टोरी को पढ़ेंगे तो बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है बच्चों, तो थोड़ा पढ़ेंगे समझेंगे। देखो, two boys started in surprise at the fresh muddy imprints of a pair of bare feet. तो सरप्राइज मीन्स क्या होता है बच्चों, आश्चर्यचकित हो जाना, ठीक है। स्टार्टेड मीन्स शुरू होना, वो चलते हैं। फ्रेश मडी इम्प्रिंट्स मीन्स का मतलब होता है ताजी ताजी, मडी मीन्स कीचड़ से सने हुए, ठीक है, और इम्प्रिंट्स मीन्स निशान, और पेयर मीन्स जोड़ा होता है, और बियर मीन्स नंगे, और फीट मीन्स पैर, नंगे पैर, एक जोड़ी पैर, मतलब अब पैर दो होते इसलिए यहाँ पर लेखक ने, राइटर ने पेयर शब्द यूज किया है, ठीक है। तो पेयर ऑफ बियर फीट, नंगे पैरों के साथ, और two boys, two boys means दो लड़के, ठीक है, दो लड़के पैरों के ताजी ताजी, मतलब पैर किसमें सने हुए थे? कीचड़ में सने हुए पैरों के ताजी ताजी निशानों को देखकर आश्चर्यचकित हो गए थे। अब पैरों के ताजी ताजी निशान किसके बन रहे थे? मैं आपको थोड़ा सा हिंट दे दूं बच्चों कि वो जो साइंटिस्ट था वो अदृश्य हो गया था, लेकिन अदृश्य होने के बाद उसके पैर जब भागा था तो उसके किसी कीचड़ में पैर पड़ गए, तो कीचड़ में पैर पड़ गए तो पैर कीचड़ में लिसर गए, मतलब गंदे हो गए। तो जहाँ जहाँ वो चल रहा था वहाँ वहाँ उस कीचड़ से युक्त पैरों के निशान बन रहे थे। लेकिन वो साइंटिस्ट क्या था? अदृश्य था। तो उन बच्चों को जो टू बॉयज़ थे, दो लड़के थे, उनको वो दिखाई नहीं दे रहा था साइंटिस्ट। बट उस जो चाह रहा था वो लंदन की सीढ़ियों पर, वहाँ जो चिन्ह, पद चिन्ह बन रहे थे उसके, इम्प्रिंट्स, फ्रेश इम्प्रिंट्स ऑफ क्या है ये, फ्रेश मडी इम्प्रिंट्स, पैरों के ताजी ताजी नाम, वो उन बच्चों को दिखाई दे रहे थे। उनको देख करके वो आश्चर्यचकित हो गए। कौन? दो लड़के। समझ में आया? तो the two boys started surprise the fresh muddy imprints of a pair of bare feet. नंगे पैरों के ताजी कीचड़ से सने हुए निशानों को देखकर दो लड़के आश्चर्यचकित हो जाते हैं। आगे देखेंगे, What was a barefooted man doing on the steps of a house in the middle of London? तो bare footed man, bare footed man, नंगे पैर वाला आदमी, डूइंग मीन्स कर रहा था, स्टेप्स मीन्स सीढ़ियों पर, स्टेप मीन्स सीढ़ियों पर, और बेयर फुटेड मीन्स नंगे पैर वाला, हाउस मीन्स घर, जानते हैं मिडिल ऑफ लंदन, लंदन के मध्य में। अब क्या है कि वह नंगे पैर वाला व्यक्ति लंदन के मध्य में घर की सीढ़ियों पर क्या कर रहा था। ठीक है, तो आगे चलेंगे। And where was the man, और आदमी कहाँ था। वेयर मीन्स कहाँ, वाज मीन्स था, the man means आदमी, आदमी कहाँ था। तो as they gazed a remarkable sight met their eyes. Gaze means घूरना या देखना, दे किसके लिए आया है? उन दो लड़कों के लिए। और गेज मीन्स उन्होंने देखा या घूरा, एक क्या देखा? ए रिमार्केबल साइट, एक महत्वपूर्ण दृश्य। मेट their eyes, उनकी आंखों को मिला, मतलब उनकी आंखों ने एक महत्वपूर्ण निशान, महत्वपूर्ण दृश्य देखा। साइट मीन्स क्या होता है बच्चों? दृश्य ही देखा है। क्या देखा? A fresh foot mark, fresh means ताजी, फुट मार्क मीन्स पैर का निशान, अपियर्ड मीन्स प्रकट हुआ, फ्रॉम नाउवेयर वहीं कहीं, वहीं कहीं एक ताजी फुट मार्क अपियर्ड हुआ, मतलब वो लड़के वहीं कहीं खड़े होंगे, वहीं पर तुरंत ताजी एक फुट मार्क बन गया, पैर का निशान बन गया। तो ऐसा उनकी आंखों ने एक अद्भुत दृश्य, रिमार्केबल साइट देखा। किसने देखा? लंदन के मध्य में वो उन दो लड़कों ने। ठीक है, अब स्टोरी थोड़ी आगे बढ़ती है, देखेंगे।
Further footprints follow one after another, descending the steps and progressing down the street. Further means आगे, फुटप्रिंट्स मीन्स पैरों के निशान, फॉलोड मीन्स बनते गए, वन आफ्टर अनदर, ठीक है, आगे पैरों के निशान एक के बाद दूसरा बनता गया। डिसेंडिंग मीन्स उतरते हुए, the steps means सीढ़ियों पर, प्रोग्रेसिंग द डाउन स्ट्रीट गली में आ, आ मतलब उतरते हुए सीढ़ियों में जब गली में नीचे तक आए जहाँ तक, ठीक है, तो आगे एक के बाद एक पैरों के निशान सीढ़ियों पर उतरते हुए बनते गए, प्रोग्रेसिंग द स्ट्रीट और गली तक, गली में जाते समय। Boys followed fascinated until the muddy impression became fainter and fainter at and at last disappeared altogether. Two, अब देखेंगे यहाँ से, देखो यहाँ से देखेंगे। द बॉयज, बॉयज मीन्स लड़कों, लड़कों ने फॉलोड मीन्स पीछा किया, ठीक है, बॉयज मीन्स लड़कों ने, फॉलोड मीन्स पीछा किया, फैसिनेटेड मीन्स उत्सुकतापूर्वक, और अनटिल मीन्स तब तक, कब तक, द मडी इम्प्रेशन वो मिट्टी के निशान, बीकेम फेंटर एंड फेंटर कम होते गए, फेंटर एंड फेंटर का मतलब कम होते गए, एंड एट लास्ट और अंत में डिसअपियर्ड ऑल टुगेदर और अंत में एक साथ डिसअपियर्ड हो गए, गायब हो गए। डिसअपियर्ड मीन्स क्या होता है बच्चों, ये दिख रहा है गायब होना। अब क्या था, वो दो लड़के उन पैरों के निशानों का उत्सुकतापूर्वक पीछा करते गए और तब तक पीछा करते गए जब तक वो पैरों के निशान धीरे धीरे कम नहीं होते गए और एट लास्ट वो पूरे डिसअपियर्ड हो गए। अब भाई देखिए, ऐसी एक, एक कोई भी चीज़ किसी के भी सामने प्रकट होगी तो हर किसी को उत्सुकता हो जाएगी देखने की, वो कैसे कि भैया कोई व्यक्ति भी दिख नहीं रहा है और पैरों के निशान बन रहे हैं, इसका मतलब क्या सीक्रेट है, क्या राज है। तो क्या था, वो बच्चे क्या थे, फॉलोड फैसिनेटेड अनटिल, ठीक है, तो उत्सुकतापूर्वक उसका पीछा करते चले गए। देखेंगे, the explanation of the mystery was really simple enough, ठीक है, तो एक्सप्लेनेशन मीन्स क्या होती है बच्चों, व्याख्या, ठीक है, और मिस्ट्री मीन्स होता है रहस्य, और रियली मीन्स वास्तव में, सिंपल एनफ मीन्स पर्याप्त साधारण। अब क्या था, स्टोरी जो रहस्य था उसकी व्याख्या बिल्कुल पर्याप्त साधारण थी, ठीक है। एक्सप्लेनेशन मीन्स व्याख्या, मिस्ट्री मीन्स रहस्य, रियली मीन्स वास्तव में, सिंपल एनफ मीन्स बिल्कुल क्या सिंपल पर्याप्त थी। The bewildered boys had been following a scientist who had just discovered how, discovered how to make the human body transparent. अब क्या थे, The bewildered, bewildered word का बॉयज़ का मतलब है घबराए हुए बच्चे। अब भाई हर कोई घबरा जाएगा, डर लग जाएगा, क्योंकि वो लड़के क्या थे, कोई भी दिखाई नहीं दे रहा है, पैरों के निशान बन रहे हैं। तो बेविल्डर्ड बॉयज़ का मतलब है घबराए हुए लड़कों, लड़के फॉलोइंग मीन्स पीछा कर रहे थे एक साइंटिस्ट का, एक वैज्ञानिक का, हु हैड जस्ट डिस्कवर्ड, जिसने अभी अभी खोज की थी कि how to make the human body transparent, कि ह्यूमन बॉडी को कैसे पारदर्शी ट्रांसपेरेंट बनाया जा सकता है। ठीक है, तो अब बिल्कुल स्टोरी क्या थी, जो मिस्ट्री थी वो उसका, उसकी जो व्याख्या थी बिल्कुल साधारण थी। क्या साधारण थी कि जो लड़के जो थे वो किसका, घबराए हुए लड़के किसका पीछा कर रहे थे, एक वैज्ञानिक का पीछा कर रहे थे, जिस वैज्ञानिक ने क्या की थी कि खोज की थी कि कैसे ह्यूमन बॉडी को ट्रांसपेरेंट बनाया जाए। ठीक है, आगे चलेंगे। गिरफिन द साइंटिस्ट, यहाँ से पढ़ रहे हैं हम। Griffin the scientist had carried out experiment after experiment to prove that the human body could become invisible. Griffin कौन था? The scientist. Griffin वैज्ञानिक, had carried out, carried out means किए, एक्सपेरिमेंट आफ्टर एक्सपेरिमेंट, एक के बाद एक बहुत सारे एक्सपेरिमेंट किए, प्रूफ में सिद्ध करने के लिए ह्यूमन बॉडी को कुड बिकम इनविजिबल, ठीक है, कि ह्यूमन बॉडी को इनविजिबल किया जा सकता है। इस चीज़ को प्रूफ करने के लिए उसने एक के बाद एक कई सारे एक्सपेरिमेंट में प्रयोग किए। ठीक है, समझ में आ गया? क्या समझ में आया? गिरफिन द साइंटिस्ट, गिरफिन नाम का एक साइंटिस्ट था, उसने एक के बाद प्रयोग के बाद प्रयोग, बहुत सारे प्रयोग किए। कैरीड आउट का मतलब होता है करना, ठीक है, क्या करना? एक्सपेरिमेंट। एक्सपेरिमेंट किए क्या करने के लिए? टू प्रूफ, ये सिद्ध करने के लिए कि ह्यूमन बॉडी को कैसे इनविजिबल, यानी ह्यूमन बॉडी को इनविजिबल बनाया जा सकता है, अदृश्य बनाया जा सकता है। समझेंगे इसको। अब यहाँ से आ जाएंगे finally. Finally he swallowed certain rare drugs and his body become as transparent as a sheet of glass, though it also remained as solid as glass. Finally he swallowed, swallow का मतलब होता है निगलना, लीलना, जिसको हम गांव की भाषा में कह देते हैं। सर्टेन रेयर ड्रग्स, कुछ निश्चित दवा को वो निगल लेता है, खा लेता है, his body become, उसकी बॉडी हो जाती है, क्या हो जाती है, ट्रांसपेरेंट हो जाती है, पारदर्शी हो जाती है, एज सीट ऑफ ग्लास, उतनी पारदर्शी हो जाती है जितनी के एक ग्लास की चादर होती है। ग्लास मीन्स क्या होता है, शीशा, शीशे की चादर हो जाती है। Though it also remained as solid as glass, और उतनी सॉलिड होती है जितनी, जितनी सॉलिड एज ए ग्लास, जितना सॉलिड एक शीशा होता है। ठीक है, आगे चलेंगे। एक शीशे की तरह ह्यूमन बॉडी क्या हो जाती है, ट्रांसपेरेंट हो जाती है। तो ब्रिलियंट साइंटिस्ट थॉट, यहाँ पर, यहाँ पढ़ रहे हैं बच्चों हम ये, ठीक है। Brilliant scientist though he was Griffin was rather a lawless person. जो, अ, ब्रिलियंट जो साइंटिस्ट था, बुद्धिमान वैज्ञानिक, यद्यपि ही वाज दो मीन्स यद्यपि वाज मीन्स था, Griffin rather a lawless person, ठीक है। यद्यपि वह साइंटिस्ट क्या था, एक, अ, ब्रिलियंट साइंटिस्ट था, बट लेकिन क्या था, अ, रेदर ए लॉलेस पर्सन, लेकिन एक क्या है, कानूनहीन पर्सन था। लॉलेस मतलब नियम कानून के अगेंस्ट काम करता था। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि उसने डिस्कवरी तो की लेकिन उसका मिसयूज किया। आगे चलेंगे, देखेंगे। His landlord disliked him and try to eject him. His landlord उसका मालिक, डिसलाइक मीन्स नापसंद करता था, हिम मीन्स उसको, ट्राइड टू एजेक्ट हिम और उसको नापसंद करता था तो उसको निकालना चाहता था। ठीक है, कहाँ से निकालना चाहता था? अपने मकान से निकालना चाहता था। किसको? साइंटिस्ट को। कौन? मकान मालिक। समझेंगे? तो इन रिवेंज, रिवेंज मीन्स क्या होता है बच्चों? बदले में। Griffin set fire the house to get away without being seen, he had to remove his clothes. ठीक है, तो इन रिवेंज बदले की भावना में या बदले में Griffin set fire, set fire means आग लगा दी, हाउस मीन्स घर में। ठीक है, बदले की भावना में ग्रिफिन ने घर में आग लगा दी। To get away without being seen, बिना दिखे भाग जाने के के लिए, गेट अवे मीन्स भाग जाना, विदाउट सीइंग बिना दिखे, he had to remove his cloth, उसे अपने कपड़े उतारने पड़े। Had to, has to, have to, मैंने आपको एक नियम पढ़ाया होगा, जब कर्ता किसी कार्य को अपनी इच्छा से नहीं करता बल्कि उसे वह कार्य जबरदस्ती करना पड़ता है, तो प्रेजेंट में has to, have to, past में हैड टू और फ्यूचर में will have to, shall have to लगाते हैं। तो वही है, तो he had to removed, remove his cloth, उसे अपने कपड़े उतारने पड़े। जैसा कि मैंने अभी आपको बताया था क्या बताया था कि बॉडी तो ट्रांसपेरेंट इनविजिबल हो जाएगी बट कपड़े थोड़ी ना हो जाएँगे, तो कपड़े उसे रिमूव करने पड़े, उतारने पड़े। ठीक है बच्चों, तो आगे चलेंगे। Thus it was that, thus it was that he became a homeless wanderer. और दस मीन्स इस प्रकार, ठीक है, it was that he became वह हो गया ए होमलेस वांडर, बिना घर वाला, वांडर मीन्स घुमक्कड़। अब उसके पास क्या नहीं था, घर नहीं था, तो होमलेस वांडर वो बन गया। जैसा कि हमने अभी फाइंड रीड एंड फाउंड में फाइंड आउट में क्वेश्चन देखे थे, तो दूसरा क्वेश्चन उसने क्या पूछा था कि वह होमलेस वांडर, स्ट्रीट में वांडरिंग पर्सन क्यों बन गया था। अब देखो क्वेश्चन आंसर अपने आप निकल के आ गया, क्यों बन गया था। उसने घर में आग लगा दी बदले बदले की भावना से और कपड़े उतारने पड़े। अब वो क्या हो गया, Thus it was that he became a homeless wanderer. और कौन बन गया, एक होमलेस वांडर बन गया, विदाउट क्लॉथ्स, बिना कपड़े वाला। ठीक है, without money and quite invisible, बिना धन वाला, क्वाइट इनविजिबल बिल्कुल अदृश्य, until he happened to step in some mud and left footprints as he walked. Until तब तक ही हैपेंड टू स्टेप, ये वह आगे कदम बढ़ा था, इन सम मड, उसके मिट्टी में कुछ पैर घुस गए, और लेफ्ट मीन्स छोड़ने लगा, फुटप्रिंट्स एज ही वॉक्ड, और लेफ्ट मीन्स छोड़ छोड़ना, फुटप्रिंट्स मीन्स पैरों के निशान, एज जैसे ही ही वॉक्ड वो आगे चलता था। जैसे जैसे अब वही स्टोरी फिर घूम कर वहीं आ गई कि फुटप्रिंट्स कैसे छूट रहे थे। अब यहाँ स्टोरी आ गई घूम के कि फुटप्रिंट्स कब छूट रहे थे। इस तरह से वो आग लगा करके घर में आ गया था, कीचड़ में पैर पड़ गए थे। तो वही फुटप्रिंट्स जो स्टार्टिंग में दो लड़के लंदन लंदन के मध्य में सीढ़ियों पर जो निशान बन रहे थे वो यही निशान बन रहे थे। यहाँ आके वो अदृश्य हो गया था, अदृश्य होकर के निशान बना रहा था। तो आगे चलेंगे बच्चों, हम्म आगे चलेंगे, देखेंगे। He escaped easily enough from the boys who followed his footprints. He escaped, वह बच निकल गया, इजीली मीन्स आसानी से, एनफ मीन्स पर्याप्त रूप से, फ्रॉम द बॉयज उन लड़कों से, हु फॉलोड जो पीछा कर रहे थे, हिज फुटप्रिंट्स उसके पैरों के निशानों के, इन लंदन मीन्स लंदन में। और वो पर्याप्त रूप से आसानी से उन बच्चों से बच निकल गया जो बच्चे मतलब जो लड़के उसके पैरों के निशान पैरों के निशानों का पीछा कर रहे थे। ठीक है, कैसे, अदृश्य होकर के। ठीक है, तो समझ में आ गया? तो वह लंदन में आसानी से उन लड़कों से बचकर निकल गया जो लड़के लंदन में उसके पैरों के निशानों का पीछा कर रहे थे। ठीक है, अब चलेंगे आगे। But his adventure were by no means over, लेकिन उसकी उपलब्धि, उपलब्धि की, उपलब्धि का, एडवेंचर मीन्स क्या होता है, उपलब्धि, were by no means over, कोई मतलब नहीं था। He had to chosen a bad time of a year to wander about London without clothes. He had to chosen, उसने बिना कपड़े के लंदन में घूमने के लिए साल का सबसे बुरा समय चुना। देखो, he had chosen, उसने चुना, बैड टाइम मीन्स बुरा समय, ईयर मीन्स साल का, वांडर मीन्स घुमक्कड़ के रूप में, about London without clothes, London में बिना कपड़ों के। ठीक है, लंदन में उसने बिना कपड़ों के घूमने का उसने बहुत बुरा समय चुना। आगे चलेंगे, देखेंगे। It was mid winter, यह सर्दियों का, अर्ध सर्दियों का समय था, मतलब अर्ध सर्दी वही लगभग जनवरी का महीना था। ठीक है, the air was bitterly cold, ठंड, हवा बहुत ठंडी थी, बिटरली कोल्ड का मतलब बहुत ठंडी थी। And he could not do without clothes, और उसने बिना कपड़ों के, वह बिना कपड़ों के कुछ नहीं कर सकता था। Could not means वो सहायक क्रिया है, विदाउट मीन्स बिना, क्लॉथ्स मीन्स कपड़ों के, वह बिना कपड़ों के कुछ नहीं कर सकता था। Instead of walking about the street he decided to slip into a big London store for warmth. Instead of walking, घूमने के स्थान पर, ठीक है, तो उसने लंदन में घूमने के बजाय, गलियों में घूमने के बजाय एक स्टोर में घुसने का, मतलब गर्मी के लिए एक स्टोर में घुसने के लिए उसने डिसाइड कर लिया। देखो समझेंगे word to word. Instead means के स्थान पर, वॉकिंग मीन्स घूमने, ठीक है, स्ट्रीट अबाउट स्ट्रीट मीन्स गलियों में, डिसाइडेड मीन्स उसने निश्चय किया, स्लिप इनटू मीन्स जाने का या घुसने का, बिग लंदन स्टोर, एक लंदन के बड़े से स्टोर में, वार्म मीन्स गर्मी के लिए, वार्मथ, ठीक है, गलियों में घूमने के स्थान पर उसने गर्मी के लिए एक लंदन के बड़े स्टोर में घुसने के लिए डिसाइड किया। समझ में आ गया होगा यहाँ तक। क्लोजिंग द टाइम अराइव्ड, ठीक है, and as soon as he doors the doors were shut Griffin, समझेंगे थोड़ा सा आगे चलेंगे सम यहाँ से, अब देखेंगे। हाँ, closing time arrived and as soon as the doors were shut Griffin was able to give himself the pleasure of clothing and feeding himself without regard to expense. अब देखेंगे The closing time arrived, दुकान के बंद होने का समय आ गया, ठीक है। क्लोजिंग मीन्स बंद होना, टाइम मीन्स समय, अराइव्ड मीन्स आ गया। दुकान के बंद होने का समय आ गया। एज सून एज, जैसे ही the doors वर शट, दरवाजे बंद हो गए। एज सून एज मीन्स जैसे ही, डोर्स मीन्स दरवाजे, शट मीन्स बंद हो गए। Griffin was able to give himself the pleasure of clothing, और ग्रिफिन क्या करना चाहता था, बिना किसी खर्चे के, ठीक है, able to himself pleasure, pleasure means आनंद देना, क्लॉथिंग मीन्स कपड़े का, फीडिंग मीन्स खाने का, हिमसेल्फ मीन्स अपने आप को, विदाउट रिगार्ड टू एक्सपेंस, बिना खर्चे के वो क्या कर पाता, अपने आप को कपड़े पहना सकता था और कुछ खा पी लेता। किसमें, उसमें लंदन, वो उसमें लंदन के बिग स्टोर में जा कर के, ठीक है। He able to give himself, उसने क्या दिया अपने आप को, प्लेजर ऑफ क्लॉथिंग, कपड़ों का आनंद लिया, एंड फीडिंग, और उसने कुछ खाया पिया, हिमसेल्फ मीन्स स्वयं, विदाउट मीन्स ये दिख रहा है हमको, विदाउट मीन्स बिना, रिगार्ड टू एक्सपेंस का मतलब बिना किसी खर्चे के, ठीक है। अब समझेंगे यहाँ से, देखो ही ब्रोक ओपन बॉक्सेस, यहाँ पढ़ रहे हैं हम, देखो ये पढ़ रहे हैं। He broke open boxes and wraps, थोड़ा छोटा कर लो, दिख नहीं रहा है, हाँ, बस, हाँ अब देखेंगे। He broke open boxes and wrappers and fitted himself out with warm clothes. He broke open boxes, उसने बॉक्सेस को खोला। ब्रोक ओपन का, वो ब्रोक ओपन शब्द क्यों यूज किया बच्चों, ब्रोक मीन्स होता है ब्रेक मीन्स तोड़ना। अब ताला लगा होगा उसमें बॉक्सेस में, जो बक्से होते हैं ना उनमें, तो तोड़ करके उसने खोले होंगे, ठीक है। तो ब्रोक ओपन द बॉक्सेस, उसने बक्सों को तोड़कर खोला, एंड ब्रैप मीन्स लपेटा, मतलब पहन लिया होगा कुछ उसमें, बक्से में कपड़ा होगा, कुछ लपेट लिया होगा, चादर वादर कुछ भी होगी। Wrap means wrappers and fitted himself, himself out with warm clothes, और उसने अपने आप को गर्म कपड़ों में फिट कर लिया। मतलब उस बॉक्स में क्या होंगे, कुछ गर्म कपड़े होंगे, वो लपेट लिए अपने चारों तरफ और अपने आप को फिट बना लिया, ठीक है। आगे चलेंगे। हम्म, soon with shoes and overcoat and wide brimmed hat he became a fully dressed and visible person, ठीक है। सून मीन्स शीघ्र, शीघ्र, ये दिख रहा है हमको, सॉरी, सून, ये दिख रहा है सून, ठीक है। Soon with shoes and overcoat and a wide brimmed hat. शीघ्र ही उसने क्या पहन लिए? शूज पहन लिए, एक ओवरकोट पहन लिया, वाइड ब्रिम्ड हैट, एक चारों तरफ किनारी वाला हैट। देखा होगा दो तरह के टोप होते हैं, एक कैप होती है जिसमें आगे आगे किनारी होती है और एक हैट होता है जिसमें चारों तरफ किनारी होती है, ठीक है, जैसे वकील लोग पहनते हैं। तो he became a fully dressed and visible person. तो और वो क्या बन गया? बीकेम मीन्स हो गया fully dressed means full dress में एक विजिबल पर्सन बन गया, एक दृश्य व्यक्ति बन गया, दिखाई देने वाला व्यक्ति बन गया। अब जैसा कि देखो बच्चों, हम वहीं पहुँच गए। कहाँ पहुँच गए? जो हमने फर्स्ट क्वेश्चन पढ़ा था कि वो इनविजिबल पर्सन पहली बार कब विजिबल होता है। अब देखो कहाँ विजिबल हो गया, अब यहाँ आकर के विजिबल हुआ है। कहाँ पर? एक लंदन के बिग स्टोर में घुसा है, वहाँ उसने खाया पिया, बक्से को तोड़ करके क्या निकाला, उसमें से कपड़े निकाले और वहाँ पर उसने क्या पहन लिया, क्या पहन लिया? He became a fully dressed, ये देखो यहाँ पर ड्रेस्ड पर्सन विजिबल पर्सन बन गया। क्या पहनकर? शूज पहन लिए, ओवरकोट पहन लिया, वाइड ब्रिम्ड हैट और एक चारों तरफ किनारी वाला एक हैट पहन लिया और एक फुली ड्रेस्ड पर्सन बन गया, ठीक है। हम्म, अब आगे चलेंगे बच्चों। इन the kitchen, यहाँ आ गए हम। In the kitchen of the restaurant he found cold meat and coffee. In the kitchen of restaurant, restaurant की किचन में, ठीक है, रेस्टोरेंट की किचन में he found cold meat and coffee. He found, उसे क्या मिल गई? कोल्ड मीट, एक ठंडी मीट मिल गई और कॉफ़ी मिल गई। And he followed up the meal, ठीक है, और उसने क्या खा लिया? मील एंड स्वीट, भोजन और मिठाइयाँ उसमें रखी थी वो भी उसने खा ली। वाइन मीन्स शराब, taken from the grocery, taken means Lee, grocery store, उसमें एक भंडार गृह था, उसमें क्या रखी थी? वाइन रखी थी, वो भी उसने पी। किसने? ग्रिफिन ने, ठीक है। अब उस रेस्टोरेंट की किचन में घुस गया, वहाँ उसे क्या मिली? कोल्ड मीट, ये दिख रही है हमको, coffee P. And he followed up the meal and sweet, उसने भोजन खाया, मिठाइयाँ खाई, शराब पी फ्रॉम the grocery store से, ठीक है, जैसा कि हमें दिख रहा है ये। हम्म।
Finally he settled down to sleep on the pile of quilts. Finally means अंत में, ही सेटल्ड डाउन उसने अपने आप को सेटल कर लिया, टू स्लीप मीन्स सोने के लिए, पाइल ऑफ क्वाइल्ट्स रज्जे क्वाइल्ट्स मीन्स होती हैं रजाइयाँ, ठीक है, पाइल मीन्स होता है ढेर, ठीक है, सेटल डाउन मीन्स अपने सोने के लिए, ठीक है, उसने अपने आप को सेट कर लिया। और अंत में उसी रेस्टोरेंट में क्या पड़े थे, गद्दे रजाइयों का ढेर पड़ा हुआ था, उसमें अपने सोने के लिए उसने अपने आप को सेट कर लिया, ठीक है। आगे चलेंगे। If only Griffin had managed to wake up in good time all might have been well. यदि ग्रिफिन सही समय पर जगने के लिए मैनेज कर लेता तो शायद सब कुछ सही रहता, ठीक है। If means यदि, हैड मैनेज मीन्स मैनेज कर लेता, वॉकअप मीन्स जागकर, गुड टाइम मीन्स सही समय पर, तो ऑल माइट, माइट का शायद संभावना के लिए प्रयोग किया जाता है, तो all might have been well तो सब कुछ शायद सही रहता। कुल मिला के यहाँ कहने का मतलब है कि यदि वो सही समय पर जग कर निकल जाता तो तो शायद सब कुछ सही रहता। हुआ क्या कि बहुत देर तक वो सोता रहा, तब तक उस वहाँ पर कौन आ गए, जो वहाँ के असिस्टेंट थे, कर्मचारी थे, वो आ गए काम पर। तब तक वो जग नहीं पाया और जग नहीं पाया तो वो फिर से उसे इनविजिबल होकर के, अदृश्य होकर के भागना पड़ा। देखो स्टोरी को हम पढ़ेंगे तभी समझेंगे, ऐसे हमारे बताने से नहीं होगा काम, ठीक है। As it was he did not wake up, ठीक है, एज it was जैसा कि he did not wake up until the assistants were already arriving next morning, ठीक है। He did not woke up, वह जाग नहीं पाया, अनटिल मीन्स तब तक, असिस्टेंट्स मीन्स सहायक, वर ऑलरेडी मीन्स पहले से, अराइविंग मीन्स आ रहे थे, नेक्स्ट मॉर्निंग मीन्स अगली अगली सुबह को। इससे पहले कि वह समय पर नहीं जाग पाया तब तक वहाँ थे काम करने वाले जो असिस्टेंट थे वो ऑलरेडी अगली सुबह को आ रहे थे। When he saw a couple of them, when means जब, ही मीन्स उसने, सॉ मीन्स देखा, कपल ऑफ देम जब उनमें से उसने दो को अपनी ओर आते हुए देखा। तो आगे चलेंगे बच्चों। हाँ थोड़ा फोटो ठीक नहीं खींचा है। अप्रोचिंग क्या करते हुए देखा, आते हुए, ठीक है, अप्रोचिंग मीन्स आते हुए देखा। He panicked and began to run, वह पैनिक मीन्स घबरा गया, बिगेन टू रन और भागने लगा। किसको देखा? इससे पहले कि वो सही समय पर जाग नहीं पाया तो वो दुकान में जो काम करने वाले थे वो आ गए, तो उनमें से दो को उसने अपनी ओर आते हुए देखा। जब उसने अपनी ओर उनको आते हुए देखा तो पैनिक हो गया, उसे घबरा गया वो, और क्या हो गया, वो भागने लगा। दे नेचुरली गेव चेस, उन्होंने नेचुरली उनका स्वाभाविक रूप से उसका पीछा किया। ठीक है, फोटो सही नहीं आया है।
आगे चलेंगे। In the end he was able to escape only by quickly taking off his newly founded clothes. In the end अंत में, ही एबल टू एस्केप उसे बच के निकलने के लिए क्विकली मीन्स शीघ्रता से, टेकन ऑफ मीन्स उतारने पड़े, his newly founded clothes अपने नए पहने हुए कपड़े उतारने पड़े। अब वहाँ भी अंत में उसे बच निकलने के लिए जो न्यूली फाउंडेड क्लॉथ से जो, जो उसने अभी अभी पहने थे, किसमें पहने थे, वही बिग लंदन स्टोर में, वो भी उसको उतार करके बच के निकलना पड़ा। समझ में आ रहा होगा। तो एक बार फिर, so once more he found himself in invisible and but naked in chill January air. So इसलिए वंस मोर एक बार फिर, ही फाउंड हिमसेल्फ इनविजिबल उसे अपने आप को फिर से अदृश्य करना पड़ा, नेक्ड मीन्स नंगा करना पड़ा, चिल जनवरी एयर जनवरी की ठंडी हवा में। ठीक है, आगे चलेंगे, समझेंगे। This time he decided to try to stock off theatrical company in the hope of finding not only cloth but also something that would hide the empty space above his shoulders. अब इस टाइम उसने कहाँ जाने का डिसाइड किया, एक थिएटिकल कंपनी थी, उसमें ये उम्मीद करके उसने जाने का डिसाइड किया कि यहाँ पर कुछ कपड़े मिल जाएँगे और कुछ खाने के लिए मिल जाएगा, जिससे मैं कम से कम अपने सोल्जर से ऊपर का स्पेस ढांक सकता हूँ। एम्प्टी मीन्स उभरा हुआ, एबव मीन्स ऊपर, his soldiers means अपने कंधों के, अपने कंधों के ऊपर का भाग क्या कर सकता हूँ, हाइड मीन्स छुपा सकता हूँ, किससे, कपड़ों से। अब देखो यहाँ से देखेंगे, this time, इस टाइम ही डिसाइडेड उसने निश्चय किया, to try to stock, stock करने का किसमें, थिएटिकल कंपनी में, फाइंडिंग मीन्स पाने के लिए, नॉट ओनली द क्लॉथ्स, न केवल उसमें मुझे कपड़े मिल जाएँगे, बट ऑल्सो समथिंग, कुछ ऐसा भी मिल जाएगा जिससे मैं अपने कंधों से ऊपर का जो भाग मेरा उभरा हुआ है उसको भी मैं ढांक सकता हूँ। ठीक है, तो देखेंगे आगे चलेंगे। Shivering with cold he hurried to Drury Lane, the centre of theatrical world. Shivering means कांपते हुए, ठंड से कांपते हुए, ही हरीड वह जल्दी से गया, the Drury Lane. Drury Lane एक प्लेस का स्थान है, कौन सा स्थान है, थिएटर वर्ल्ड का सेंटर है वो। ठीक है, centre, centre of theatre world, theatre world का एक सेंटर है ड्यूरी लेन, वहाँ पर वह जल्दी से कांपता हुआ गया। ठीक है, आगे चलेंगे, देखेंगे।
So he soon found a suitable shop और शीघ्र ही हुए उसे एक उचित दुकान मिल गई। सून मीन्स शीघ्र, फाउंड मीन्स उसने पाली या उसे मिल गई, सुइटेबल मीन्स सही या उचित, शॉप मीन्स दुकान, और शीघ्र ही उसे एक सही उचित दुकान मिल गई। He made his way invisible upstairs and came out a little later wearing bandages round his forehead, dark glasses, false nose, big bushy side whiskers and a large hat. तो he made his way invisible, उसने फिर अपना तरीका जो था वो इनविजिबल, अपना जो रास्ता था वो इनविजिबल कर लिया। कुल मिला के कहेंगे कि वो अदृश्य हो गया। उसे एक दुकान तो मिल गई, अब उसे पता था इस दुकान में कैसे घुसा जाए। अगर वो विजिबल होके घुसता है तो सब लोग देख लेंगे, इसलिए उसे he made his way invisible, उसने अपना जो वे था खुद को क्या कर लिया, इनविजिबल बना लिया, अदृश्य बना लिया। Upstairs and came out a little later wearing. Upstairs में सीढ़ियों पर ऊपर, केम आउट मीन्स बाहर आ गया, मतलब पहले वो उस दुकान में गया इनविजिबल होकर और केम आउट आ गया। लिटिल लेटर थोड़ी देर बाद बाहर आया, और कैसे आया, बियरिंग मीन्स पहनकर, क्या पहनकर, बैंडेजेस, बैंडेजेस जानते हो, बैंडेजेस राउंड his forehead, अपने माथे पर चारों तरफ पट्टी को बांधकर। देखा होगा वो लड़के अक्सर फैशन में बांध लेते हैं पट्टी माथे के चारों तरफ यूं करके यूं, ठीक है। तो bandages round his forehead, dark glasses, काला चश्मा पहनकर आया उस दुकान से निकल के। फाल्स नोज, झूठी नाक, झूठी नाक जानते हैं, कोई नकली नाक होगी वो पहन ली। बिग बुशी साइड विस्कर्स, बड़ी बड़ी साइड विस्कर्स, बुशी मीन्स झाड़ीदार, बुशी मीन्स होती है बच्चों झाड़ी, और साइड मीन्स जैसे जैसे होठों पर चारों तरफ मूछें होती हैं, तो wide bushy side whiskers, big bushy side whiskers पहन करके आ गया। एंड ए लार्ज हैट, एक बड़ा सा टोप पहन करके। मतलब कुल मिलाकर यहाँ तक का अर्थ ही होगा को शीघ्रता से उस दुकान को उसने पाया और उसमें अदृश्य होके चला गया, और थोड़ी देर, थोड़ी देर बाद came out a little later, थोड़ी देर बाद बाहर आया, तो क्या पहन कर आया, बैंडेजेस राउंड his forehead, ये है यहाँ से ये पढ़ रहे हैं, तो बैंडेजेस राउंड his head और अपनी माथे पर चारों तरफ पट्टी पहनकर आ गया। डार्क ग्लासेस, काला चश्मा पहन के आया। फाल्स नोज, एक झूठी नाक लगाया आया। बिग बुशी साइड विस्कर्स और बड़ी बड़ी मूछें लगाया आया। एंड ए लार्ज हैट और एक बड़ा सा टोप पहन लिया। To escape without being seen, बिना दिखे बच निकलने के लिए। एस्केप मीन्स बच निकलने के लिए, विदाउट बीइंग सीन बिना दिखे। He casually attacked the shop shopkeeper उसने कैजुअली बिना किसी रीजन के अटैक मीन्स आक्रमण कर दिया उस शॉपकीपर पर, उस दुकान वाले पर, फ्रॉम बिहाइंड मीन्स पीछे से। उसने कैजुअली उस शॉपकीपर पीछे से, शॉपकीपर पर पीछे से अटैक कर दिया। After which he robbed him of all the money he could find. After which जिसके बाद, ही रॉब्ड उसने लूट लिया, हिम मीन्स उसको, ऑल द मनी उसका पूरा मनी, ही could find जो उसने फाइंड किया था, मतलब जो उसने कमाया था। किसने? उस शॉपकीपर ने। उस शॉपकीपर का वो सारा पैसा उसने लूट लिया जो उसने कमाया था। ठीक है, अब देखो नेक्स्ट चलेंगे। नेक्स्ट जो हम स्टोरी है वहाँ पर हमें कौन कौन से क्वेश्चन फाइंड आउट करने हैं, रीड एंड फाइंड आउट। देखो आगे की स्टोरी पढ़ेंगे और इन क्वेश्चंस को फाइंड आउट करेंगे। Why did why does Mrs Hall find the scientist eccentric? Mrs Hall को वह साइंटिस्ट असेंट्रिक क्यों लगा, क्यों लगता है? असेंट्रिक जानते हैं सनकी। मिसेस हॉल को वह वैज्ञानिक सनकी क्यों मालूम पड़ता है? और दूसरा क्वेश्चन है, ये हो गया। दूसरा है हमारा what curious episode occurs in the study. ठीक है, उस स्टडी कक्ष में क्या सीरियस एपिसोड घटित होता है, वो आगे हम पढ़ेंगे कब घटित होता है। What other extraordinary things happened at the inn, और क्या एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी, एक क्या आधार अदा सॉरी असाधारण सी बात। एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मीन्स क्या होता है? असाधारण। ठीक है, थिंग्स मीन्स चीज या वस्तु, हैपेंड घटित हुई, इन the in means उस सराय में, उस इन में क्या एक असाधारण सी बात घटित हुई थी। तो क्या घटित हुई थी, आगे की स्टोरी पढ़ करके ये चीज़ें हम ऑटोमेटिकली अपने आप स्टोरी पढ़ करके इसे फाइंड आउट कर सकते हैं और हम इसको समझ सकते हैं। ठीक है बच्चों, तो चलेंगे पढ़ेंगे। Eager to get away from crowded London he took a train to the village of Iping. Eager means उत्सुकता, टू गेट अवे मीन्स बच निकलने की, फ्रॉम मीन्स से, क्राउडेड लंदन भीड़ भरे लंदन से बच निकलने की उत्सुकता से। He took a train to village Iping, उसने आइपिंग नाम के विलेज की एक ट्रेन पकड़ ली। ही टुक मीन्स पकड़ ली या ले बैठ गया, ट्रेन मीन्स ट्रेन में, विलेज आइपिंग, आइपिंग नाम के विलेज को जाने वाली ट्रेन में वह बैठ गया। क्यों गया था विलेज आइपिंग, आइपिंग नाम के विलेज में वह, ये ध्यान रखेंगे कौन से विलेज की बात हुई है, आइपिंग।
क्यों गया था? कि वो ओवर क्राउडेड लंदन जो सिटी था वहाँ पर वो कहीं ना कहीं पकड़ में आ जाता था, इसलिए उसने क्या डिसाइड किया कि क्यों न मैं इस क्राउडेड लंदन से बच निकल जाऊँ। इस उत्सुकता से उसने आइपिंग नाम के विलेज की एक ट्रेन पकड़ ली। आगे चलेंगे, समझेंगे। Where he booked two rooms at the local inn. Where means जहाँ, ही मीन्स उसने, बुकड मीन्स बुक कर दिए, टू रूम्स मीन्स दो कमरे, एक लोकल, लोकल इन में। लोकल जो धर्मशाला बनी होती है, सराय बनी होती है जिसमें लोग रुकते हैं, ठीक है, यात्री रुकते हैं, ठीक है। तो उस लोकल इन में उसने दो कमरे क्या कर दिए, बुक कर दिए, ठीक है। The arrival, यहाँ देखेंगे, यहाँ से चलेंगे। The arrival of a stranger at an inn in winter was in any case an unusual event. Arrival means आना, स्ट्रेंजर मीन्स एक अजनबी का, एट एन इन एक सराय में, इन विंटर मीन्स सर्दियों में, इन एनी केस किसी भी कारण से, अनयूजुअल इवेंट किसी अधारण सी असाधारण सी घटना थी, ठीक है। एक असाधारण सी क्या थी कि एक अजनबी का सर्दियों के समय में सराय में आना, इन में आना एक अजनबी का एक असाधारण सी घटना थी, ठीक है। समझ में आया? फिर से बताते हैं। सर्दियों में इन में एक अजनबी का आना क्या थी, एक असाधारण सी घटना थी कि अजनबी कौन है, कहाँ से आया है और इस धर्मशाला में किस उद्देश्य से रुका है। तो ये क्या थी, एक असाधारण सी बात थी, क्योंकि वो एक अनकॉमन पर्सन लगता था, एक्स्ट्राऑर्डिनरी पर्सन लगता था। वो कैसे लगता था, अजनबी क्यों लगता था? क्योंकि वो चारों तरफ माथे पर क्या लपेट आया था, बैंडेजेस, पट्टियाँ बांधे आया था, एक फाल्स नोज लगाया आया था, मतलब झूठी नाक कोई होगी, नकली नाक, बड़ी बड़ी मूछें लगाया आया था और एक चांद पर टोप पहने आया था, हैट।